हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, SSC GD constable exam 2022 bumper vacancy निकल चुकी है, फॉर्म फिलअप स्टार्ट हैं, परीक्षा आपके जनवरी 2023 में होगी। तो लास्ट दो महीने बचे आपकी परीक्षा में, काफ़ी कम टाइम है। SSC GD कांस्टेबल एग्जाम 2022-23 के लिए पिछले साल के पेपर पर आधारित जीके जीएस करंट अफेयर का पार्ट वन कवर करेंगे, जिसमें आपको टॉप 50 क्वेश्चन कवर कराए जाएंगे। अभी नहीं तो कभी नहीं, लास्ट दो मंथ बचे आपकी परीक्षा में, रट डालो इन प्रश्नों को। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करें उससे पहले आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और आने वाले एग्जाम के दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध वार्षिक मेला गंगा सागर मेला भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाता है? देखिए जो गंगा सागर मेला है ये भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि फाग गीत किस त्यौहार के समय गाए जाते हैं? देखिए दोस्तों जो फाग सॉन्ग्स है ये होली के त्यौहार के समय गाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, मई 2022 में किसे दिल्ली का नया उपराज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो मई 2022 में दिल्ली का नया उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे फरवरी 2022 में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के अध्यक्ष का प्रभार सौंपा गया है? तो फरवरी 2022 में सीबीएसई के अध्यक्ष बने हैं विनीत जोशी। अगला क्वेश्चन, अल्लाह रखा कुरैशी, जिन्हें अल्लाह रखा के नाम से भी जाना जाता है, वह एक भारतीय डैश वादक हैं। तो जो अल्लाह रखा है ये क्या एक भारतीय सितार वादक है। अगला क्वेश्चन, जुलाई 2022 में यूके संसद द्वारा आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जुलाई 2022 में यूके संसद द्वारा आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से डॉक्टर तनुजा नेसारी को सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस राज्य में लोसांग त्यौहार प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है? तो जो लोसांग फेस्टिवल है ये प्रतिवर्ष सिक्किम में आयोजित किया जाता है। Third number option will be the right answer. Next question, dash Punjab राज्य से संगीत का एक मुख्य रूप है। तो देखिए दोस्तों जो टप्पा है वो पंजाब राज्य से क्या है, एक संगीत का मुख्य रूप है। अगला क्वेश्चन है कि सेला नृत्य की उत्पत्ति किस राज्य में हुई? फसल के मौसम के बाद लड़कों के द्वारा ये नृत्य किया जाता है। तो सेला नृत्य की जो उत्पत्ति है वो भारत के छत्तीसगढ़ राज्य से हुई है। Right answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का।
अगला क्वेश्चन है कि पंडित निखिल बनर्जी किसके प्रतिपादक थे? तो पंडित जो निखिल बनर्जी थे ये सितार से संबंधित थे। अगला क्वेश्चन, ग्राहकों को दुर्व्यवहार और सामाजिक अन्याय से बचाने के लिए किस दिन को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 15 मार्च को। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने द नेमसेक पुस्तक लिखी है? तो द नेमसेक पुस्तक लिखी गई है झुम्पा लाहिड़ी के द्वारा। Right answer option number second रहेगा। अगला क्वेश्चन, चौसठवें वार्षिक ग्रैमी पुरस्कार 2022 में किस गीत ने बेस्ट म्यूजिक वीडियो का पुरस्कार जीता है? तो इसमें बेस्ट म्यूजिक वीडियो का जो पुरस्कार है वो फ्रीडम के द्वारा जीता गया। Right answer option number third रहेगा। अगला क्वेश्चन, भारत ने 8 अगस्त को संयुक्त विशेष बल अभ्यास वज्र प्रहार 2022 का तेरहवां संस्करण किसके साथ शुरू किया है? तो इसका जो तेरहवां संस्करण है वो यूएसए के साथ शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने 2022 में उनचास शिक्षकों को राष्ट्रीय आईसीटी यानी कि सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये किया गया है अन्नपूर्णा देवी के द्वारा। Right answer option number one रहेगा। अगला question, the Arctic home of the Vedas पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक हैं बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मेला मस्तान शाह वली के दरगाह पर आयोजित किया जाता है? तो जो धमोनी उर्स मेला है ये मस्तान शाह वली के दरगाह पर आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि कौन जल्द ही अंतरिक्ष में शूट करने वाले पहले अभिनेता होंगे? Who will soon become the first actor to shoot in space? तो ये होंगे टॉम क्रूज। अगला क्वेश्चन, चौंसठवें वार्षिक ग्रैमी अवार्ड 2022 में किस एल्बम ने बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का पुरस्कार जीता है? तो ये जीता गया है मदर नेचर एल्बम के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा राज्य खेलो इंडिया नेशनल रैंकिंग महिला तीरंदाजी टूर्नामेंट 2022 के पहले चरण की मेजबानी कर रहा है? तो इसके पहले चरण की मेजबानी झारखंड के द्वारा की जा रही है। अगला क्वेश्चन, मार्च 2022 में एसोचैम के अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो इसके अध्यक्ष के रूप में सुमंत सिन्हा ने पदभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टापू नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य का आदिवासी नृत्य है? देखिए दोस्तों, बात करते हैं टापू नृत्य के बारे में, तो ये अरुणाचल प्रदेश का क्या है? आदिवासी नृत्य है। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर का लोक नृत्य नहीं है?
तो ये नहीं है डांगी, हफीजा, धूमल और रऊफ, ये क्या है? जम्मू कश्मीर से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन, लक्ष्मण नरसिम्हन किस कंपनी के नए सीईओ बन गए हैं? तो लक्ष्मण नरसिम्हन स्टारबक्स के क्या है? नए सीईओ बन गए हैं। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली is not far पुस्तक निम्नलिखित में से किस लेखक द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है रस्किन बॉन्ड के द्वारा। Correct answer option number four रहेगा। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसने 18 अप्रैल 2022 को राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा हादसा प्रतिक्रिया अभ्यास का उद्घाटन किया है? तो इसका जो उद्घाटन है वो 18 अप्रैल 2022 को अजीत डोभाल जी के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन, भारत में इंटरनेट के जनक डैश का जुलाई 2022 में निधन हो गया। तो भारत में इंटरनेट के जनक ब्रजेंद्र के सिंघल का जुलाई 2022 में निधन हो गया। अगला क्वेश्चन है कि जनवरी 2022 में केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस राज्य के पहले खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया? तो ये किया गया असम राज्य के पहले खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन जनवरी 2022 में। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने नृत्य और संबंधित विषयों में प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए कलाश्रम नामक एक संस्था की स्थापना की? तो कलाश्रम नामक एक संस्था की स्थापना की गई पंडित बिरजू महाराज के द्वारा। Right answer option number second रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, डैश अरुणाचल प्रदेश की गालो जनजाति का एक उत्सव है जो प्रत्येक वर्ष अप्रैल में मनाया जाता है, तो वो है आपके मोपिन। ठीक है दोस्तों, right answer option number third रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि मिसाइल लाइफ नामक पुस्तक का विमोचन किस शहर ने किया? Which city released the book titled missile life? तो इसका जो विमोचन किया गया है वो किया गया है बीजिंग शहर के द्वारा। Right answer option number four रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने आत्मकथात्मक पुस्तक एस अगेंस्ट ओड्स लिखी है? Which of the following sports persons wrote the book autobiographical book Ace against odds? तो ये ऑटोबायोग्राफिकल बुक है सानिया मिर्जा की। Right answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 किस राज्य में आयोजित किया गया था? In which state the Khelo India youth game 2021 was conducted? तो खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 हरियाणा राज्य में आयोजित किए गए थे।
अगला क्वेश्चन है, दास कैपिटल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of book named Das Kapital? तो दास कैपिटल के लेखक कौन है? Karl Marx. Karl Marx के द्वारा दास कैपिटल क्या है, रिटर्न की गई है, लिखी गई है। अगला क्वेश्चन है कि 2022 में जन औषधि दिवस का विषय क्या है? What is the theme of the Jan Aushadhi Diwas in 2022? तो 2022 में जन औषधि दिवस का विषय क्या है? तो ये है जन औषधि जन उपयोगी। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन का right answer option number one रहेगा। आज की इस वीडियो में हमने Previous Year Paper पर आधारित पहला सेट कवर कर लिया है, जहां पे आपको टॉप 50 प्लस क्वेश्चन कवर कराए गए हैं। वीडियो में आपका क्या स्कोर रहा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।